कोंडाना गुफा भारत के महाराष्ट्र राज्य के रायगढ़ जिले के करजत तालुका के छोटे से गांव कोंडाना में स्थित सोलह बौद्ध रॉकट गुफाओं का एक समूह है। गुफाओं की खुदाई पहली शताब्दी ईसा पूर्व में सातवाहन राजवंश के दौरान की गई थी और इसका उपयोग बौद्ध भिक्षुकों के लिए ध्यान और धार्मिक अभ्यास के स्थल के रूप में किया जाता था। कोंडाना गुफा अपनी जटिल नक्काशी और वास्तुकला के लिए उल्लेखनीय है, जो बौद्ध और हिंदू शैलियों का मिश्रण है। सबसे प्रभावशाली गुफा चैत्य है, जो केंद्र में एक स्तूप के साथ एक बड़ा प्रार्थना कक्ष है। चैत्य स्तंभों की एक श्रृंखला से घिरा हुआ है और इसमें एक गुंबददार छत है, जो लकड़ी की वास्तुकला की याद दिलाती है। कोंडाना गुफा समूह की अन्य उल्लेखनीय गुफाओं में विहार शामिल है, जो भिक्षुओं के लिए कक्षों की एक श्रृंखला वाला एक मठ है, और स्तूप गुफा है, जिसमें एक बड़ा स्तूप है। कोंडाना गुफाओं में कई उल्लेखनीय शिलालेख भी है, जो उन दानदाताओं के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं जिन्होंने उनके निर्माण के लिए धन दिया था। कोंडाना गुफा महाराष्ट्र में एक महत्वपूर्ण ऐतिहासिक और धार्मिक स्थल है। यह आगंतुकों को भारत में बौद्ध धर्म और हिंदू धर्म की प्राचीन दुनिया की एक झलक प्रदान करते हैं। गुफाएं एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल भी है, जो अपने शांतिपूर्ण वातावरण और आसपास की पहाड़ियों और घाटियों के शानदार दृश्य के लिए जानी जाती है। कोंडाना गुफा कई कारणों से ऐतिहासिक रूप में महत्वपूर्ण है। यह भारत में बौद्ध रॉकट वास्तुकला के शुरुआती उदाहरणों में से एक है। गुफाओं में शिलालेख है जो सातवाहन राजवंश और भारत में बौद्ध धर्म के प्रसार के बारे में बहुमूल्य जानकारी प्रदान करते हैं। कोंडाना गुफा सदियों से बौद्ध भिक्षुओं और ननों के लिए एक महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल भी है। मराठा साम्राज्य के इतिहास में कोंडाना गुफाओं ने भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। सत्रहवीं शताब्दी में मराठा सेनापति शिवाजी महाराज ने मुगल साम्राज्य के खिलाफ अपने अभियानों के लिए कोंडाना गुफाओं को आधार के रूप में इस्तेमाल किया था। 1670 में शिवाजी महाराज के सेनापति तानाजी मालुसरे ने कोंडाना किले पर कब्जा कर लिया, जो पास में ही स्थित है। कोंडाना गुफाएं भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के तहत एक संरक्षित स्मारक है। यह लोकप्रिय पर्यटन स्थल और एक बहुमूल्य ऐतिहासिक और धार्मिक स्थल भी है। कोंडाना गुफाएं लोनावाला से लगभग 33 किलोमीटर उत्तर में और कार्ला गुफा से 16 किलोमीटर उत्तर पश्चिमी में स्थित है। यहाँ तक निकटतम रेलवे स्टेशन करजत है, जो गुफाओं से 15 किलोमीटर दूर है। करजत से कोंडाना गुफाओं तक नियमित बसें और टैक्सियाँ भी उपलब्ध है। गुफाओं को देखने के लिए एक छोटा सा प्रवेश शुल्क लगता है। आगंतुकों को आरामदायक जूते और कपड़े पहनने की सलाह दी जाती है, क्योंकि गुफा में कुछ चढ़ाई भी शामिल है। गुफाओं में कोई भोजन या पानी उपलब्ध नहीं है, इसलिए आगंतुकों को अपना स्वयं का सामान लाने की सलाह दी जाती है। गुफाओं से जुड़ी जानकारी और उनके बारे में जानने के लिए हमारे videos देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें।